प्रॉब्लम से सल्यूशन ता, आश्कृता, नो यूर फेट जिन लोगों का जन दिन 21 अप्रेल को है, उन्हें हम सब की तरफ से जन्म दिन की हार्दिक्षुप कामना हैं आने वाले वर्ष में आपकी आर्थिक स्थिती में सुधार होगा करियर में थोड़ी समस्याओं के बाद बदलाव होगा विवाह और संतान के मामले में थोड़ा विलंब हो सकता है इस साल आपके विदेश जाने के प्रबल योग भी जरूर बन रहे हैं क्या करेंगे? पूरे साल भर ब्रिहस्पती मंत्र का अगर आप जब करें ओम ब्रिम ब्रिहस्पतये नमहा तो ये वर्ष आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा रात में विवाह की जो परंपरा थी वो मुगल काल में विशेश परिस्थितियों में शुरू हुई थी सामान्यतह रात में विवाह करना उचित नहीं होता अब तो ऐसा समय भी नहीं है विवाह दिन में या उशा काल में सुर्योदय हो रहा है उस समय या सुर्यास्त हो रहा है उस समय विवाह करना बड़ा बढ़िया होता है वैसे देखिए अगर समय का भाव है या मजबूरी है तो विवाह जब भी करें उचित मुहूर तुमें करें वो काफी बेहतर होगा इस आड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सल्यूशन ढूरना आसान प्रॉब्लम्स से सल्यूशन तब अर्टर तब नो यॉर फेट बहुत सारे विद्यार्थी या छात्रिये शिकायत करते हैं कि हम बड़ी पढ़ाई करते हैं बड़ी मेहनत करते हैं लेकिन पढ़ी हुई चीजें याद नहीं रहती हैं क्या करना चाहिए पढ़ते समय अपने सामने सफेद कांच के गिलास में पानी भर करके रखिए ऐसा मत रखिए या कौपी किताब पे गिर जाए थोड़ा किनारे नेकिन सफेद कांच के गिलास में थोड़ा पानी भर के जरूर रखें पढ़ते समय अपनी जीब को तालू से यानि आपके मूँ का जो उपरी हिस्सा है जीब को उपर की तरफ सटा करके रखें अगर ये दो काम आप करें तो पढ़ी हुई चीजें आपको लंबे समय तक याद रहेंगी जल के किनारे पानी के पास साधना करने से ध्यान करने से पढ़ाई करने से चीजों को याद रख पाना थोड़ा आसान होता है सामान्यतह अगर आप नौरत्न पहनते हैं तो ये जान लीजिए कि सामान्यतह नौरत्नों की अंगूठी या नौरत्नों का लौकेट मत पहनिये नौरत्नों की अंगूठी या लौकेट पहनने से आपको स्वास्त की समस्या हो सकती है क्योंकि दुनिया में ऐसा कोई भी आदमी नहीं हो सकता जिसके नौ के नौ ग्रह अच्छे हो और आपने सारे रत्नों की अंगूथी अगर एक साथ पहन ली है तो सेहत के मामले में और मानसिक स्थिती के मामले में आपको दिक्कतें हो सकती है